Hello friends, welcome to our classes. मैं बाबू उपेंद्र पांडे। गैस में जैसा कि आप लोग को 5th semester के Theory of Machine के important question के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे जो जिन बच्चों का 5th semester में बैक लग गई थी Theory of Machine का, उनके उन स्टूडेंट के लिए भी ये वीडियो काफ़ी हेल्प होने वाली, वाली, वाली है। ठीक, तो वीडियो लास्ट तक देखनी है तभी आप लोग को समझ में आएगा। ठीक, यहाँ पे जैसा कि स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं कुछ important question. यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है, मशीनों में प्रयोग हो प्रयोग लाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के काइनेमेटिक्स पेयर से आप क्या समझते हैं। काइनेमेटिक्स पेयर्स क्या होता है, एक प्रकार से हम कह सकते हैं जो शुद्ध गति विश्लेषण होता है, इनके बारे में आप क्या समझते हैं। ठीक, इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सही ढंग से सविस्तार वर्णन करना है। वहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, स्वच्छ चित्र की सहायता से एक सिलेंडर क्रैंक यंत्र विन्यास की रचना करना है और स्वच्छ चित्र की सहायता से गति एवं त्वरण का रेखांकित चित्र बनाइए। यानी जो एक सिलेंडर क्रैंक यंत्र विन्यास होता है, यंत्र होता है, उनके बारे में आप क्या समझते हैं, पूरा विधिवत सविस्तार संरचना करना है। वहीं पे जो गति होती है और त्वरण होती है, इनके बारे में क्या डिफरेंस होता है, ठीक, इनके बीच में क्या होता है, अंतर होता है, ये क्या होता है, रेखांकित चित्र के द्वारा आप लोग को इसमें दर्शाना है। वहीं पे जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, सिंथेसिस, ठीक, सिंथेसिस ऑफ मैकेनिज्म से आप क्या समझते हैं, आप इसके बारे में आप क्या समझते हैं और इसकी उपयोगिता क्या होती है। यानी कह सकते हैं जो सिंथेसिस ऑफ मैकेनिज्म होता है, यहाँ पे गाइस जितने भी टॉपिक्स हैं आप लोग को इंग्लिश वर्ड ज़रूर ही ध्यान देना है। ठीक, यहाँ पे काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि हो सकता है कभी-कभी हिंदी में पूछ लिया जाता है और उसी को ही इंग्लिश वर्ड में पूछ लिया जाता है हिंदी में लिखकर। ठीक, तो आप लोग ऐसे कन्फ्यूज़न मत होना क्योंकि हिंदी के वर्ड्स के साथ साथ आप लोग को इंग्लिश वर्ड भी चूज कीजिए, यानी कह सकते हैं आप लोग उपयोग कीजिए। ठीक, वहीं पे आप लोग को नेक्स्ट आता है, जैसा कि आप इसके माध्यम से देख पा रहे हैं, मशीनों में फ्लाई व्हील, फ्लाई व्हील का विश्लेषण का से क्या तात्पर्य होता है, इनके बारे में आप क्या समझते हैं और स्वच्छ चित्र की सहायता से आप लोग को बताना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो गवर्नर, यानी जो यंत्र होता है उसकी उपयोगिता क्या होती है, और हर्टनर यानी हर्टनेल गवर्नर की कार्यप्रणाली का स्वच्छ चित्र की सहायता से बताइए। ठीक, यहाँ पे जो हर्टनर गवर्नर होता है इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत ढंग से बताना है। नेक्स्ट आता है तो मशीनों में जायरोस्कोप क्या होता है, जायरोस्कोप की क्रिया से आप क्या तात्पर्य होता है, एक स्वच्छ चित्र की सहायता से इसकी उपयोगिता का वर्णन कीजिए। जो जायरोस्कोप होता है क्या होता है, इसका उपयोग क्यों किया जाता है, इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सही ढंग से बताना है, यानी पढ़ लेना। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो मशीनों में अनबैलेंसिंग से क्या तात्पर्य होता है, जो मशीनों में अनबैलेंसिंग होता है इससे क्या तात्पर्य होता है, और एकल रिवॉल्विंग बार की बैलेंसिंग की क्रिया विधि बताइए। जो एकल रिवॉल्विंग होता है, भार होता है, उसकी अनबैलेंसिंग क्या होती है, किस प्रकार से विधि की जाती है, इनके बारे में पूरा विधिवत ढंग से पढ़ लेना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो मशीनों में प्रयोग लाए जाने वाले कैम क्या होता है, कैम का कार्य क्या की व्याख्या कीजिए और विभिन्न प्रकार के कैम और कैम फॉलोअर की संरचना का व्याख्या कीजिए।
जो एक प्रकार से मशीनों में प्रयोग कैम क्यों प्रयोग किया जाता है इनके बारे में आप बताना जाता है, बताया जाएगा, ठीक। और कैम फॉलोअर क्या, कैम क्या होता है और कैम फॉलोअर क्या होता है, इनका रेखांकित चित्र द्वारा वर्णन करना है। नेक्स्ट आता है वहीं पे जैसा कि स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, लाइन इंजनों में, लाइन इंजनों में मल्टी सिलेंडर इंजन बैलेंसिंग विधि क्या होती है और स्वच्छ चित्र की सहायता से उपयोग कीजिए। यहाँ पे Theory of Machine में यानी TOM में कितना जितने भी मोस्ट Important questions पूछे गए हैं सभी को फिगर सहित आप लोग को पूरा विधिवत सेटिंग से दर्शाना है। गाइस यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, मशीनों में, मशीनों में शक्ति संचार, शक्ति हस्तांतरण के मौलिक गियरिंग नियम क्या होते हैं इनके बारे में। वहीं पे गियर ट्रेन क्या होता है, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट और वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक। स्वच्छ चित्र की सहायता से कंपाउंड गियर ट्रेन की व्याख्या करना है। जो गियर ट्रेन क्या होता है इनके बारे में, जो कंपाउंड गियर ट्रेन होता है इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सेटिंग से बताना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है जो कंपन डिजाइन में आइसोलेटर और एब्जॉर्बर होता है इनके बारे में आप क्या समझते हैं, एग्जाम्पल सहित आप लोग को बताना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है दो का दो भागों में टिप्पणी लिखने के लिए, तो ध्वनि नियंत्रण की साइलेंसर क्या होता है और गियर्स में इन्वॉल्विंग प्रोफाइल्स क्या होती है और जब तथा क्रॉस ओवर स्ट्रोक क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सेटिंग से पढ़ लेना है। नेक्स्ट वहीं पे क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन माध्यम से देख पा रहे हैं, सिलेंडर क्रैंक यंत्रावली से त्वरण ज्ञात करने के लिए आरेख खींचने की विधि, जो एक प्रकार से सिलेंडर होता है और क्रैंक यंत्रावली में जो त्वरण ज्ञात करने के लिए आरेख खींचा जाता है उनके बारे में आप लोग को बताना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो मशीनों में जो फ्लाई व्हील विश्लेषण पर अभिव्यक्त की जो फ्लाई व्हील लगती है उससे क्या तात्पर्य होता है, ठीक, इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सेटिंग से पढ़ लेना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो यंत्र विन्यास के संश्लेषण से अभिव्यक्त व्यक्त कीजिए तथा स्पष्ट कीजिए, इसका उपयोग का उल्लेख कीजिए। जो यंत्र विन्यास होता है इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सेटिंग से पढ़ लेना। नेक्स्ट वहीं पे आता है तो गवर्नर से आप क्या समझते हैं, ये गवर्नर आपके चैप्टर यानी टॉपिक में नहीं है इस बार गाइस, यहाँ पे आप लोग को बिल्कुल भी मत पढ़ना है, ठीक। गवर्नर, गवर्नर आपके सिलेबस में नहीं था उस बार। फिर ठीक वहीं पे नेक्स्ट आता है तो स्थिर एवं गतिशील बल विश्लेषण से आप क्या समझते हैं, उचित उदाहरण दीजिए। जो गतिशील और बल विश्लेषण होता है इनके बारे में आप क्या समझते हैं, पूरा विधिवत सेटिंग से बताना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं ये न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल आप अपने हिसाब से पढ़ लीजिएगा गाइस, ठीक, और इसे सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक। यहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, एक घुड़ी के संतुलन करने की क्या अवस्था आवश्यक होता है और संदर्भ समतल से आप क्या समझते हैं, समझाइए। जो एक घोड़ी को संतुलन करने की क्या आवश्यकता होती है, किसी भी घोड़ी को संतुलन क्यों किया जाता है, इनके बारे में आप क्या समझते हैं, और जो समतल से आप क्या समझते हैं इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सेटिंग से सविस्तार वर्णन करना है। वहीं पे स्थैतिक और गतिक संतुलन से आप क्या समझते हैं और इनकी शर्तें कौन-कौन सी होती हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ लेना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो जैसा कि आप इसके माध्यम से देख पा रहे हैं ये न्यूमेरिकल है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट वहीं पे क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे बेलन अनुगामी सहित एक स्पर्श कैम की रेखांकित चित्र बनाइए तथा उनके विभिन्न भागों को नामांकित कीजिए। जो बेलन अनुगामी होता है, जो उसमें कैम और फॉलोअर लगे होते हैं, इनका पूरा सविस्तार वर्णन करना है और रेखांकित चित्र द्वारा ही आप लोग को पूरा विधिवत ढंग से दर्शाना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो विभिन्न प्रकार के जो गियर होते हैं, वो गियर का सूचीबद्ध कीजिए, इनके बारे में आप क्या समझते हैं और उनमें किसी एक प्रकार का स्वच्छ चित्र आरेख बताइए। जो गियर सूचीबद्ध होता है, गियर यानी क्लासिफिकेशन ऑफ गियर्स, गियर कितने प्रकार के होते हैं, किन्हीं एक का स्वच्छ चित्र वर्णन करना है, ठीक, इन्हीं भागों में, और पूरा रेखांकित चित्र करके जो उनके भाग होते हैं, पार्ट होते हैं, उनको नामांकित करना है। वहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, तो गियर माला, गियर माला से क्या निष्कर्ष निकलता है और ये क्या होता है, इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सेटिंग से पढ़ लेना। इनके हानि होता है क्या होता है, इसके लाभ क्या होते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में, ठीक। वहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, तो कंपन, कंपन में किन कारणों से होता है और कंपन कौन-कौन से दुष्प्रभाव को प्रभावित करता है, यानी कंपन किन कारणों से होता है और कौन-कौन से दुष्प्रभाव का वर्णन करना है, इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सक्रिय ध्वनि तथा कंपन नियंत्रण में विवरण दीजिए और कंपन के संदर्भ में निम्नलिखित पदों को समझाइए और कंपन की स्वतंत्र एवं मजबूर, मजबूर प्रतिक्रिया क्या होती है और निरंतर प्रणाली का कंपन क्या होता है। इन चारों टॉपिक के बारे में आप लोग को पूरा विधिवत ढंग से पढ़ लेना है। कंपन वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वहीं पे फ्लाई व्हील क्या होता है, फोर बार मैकेनिज्म क्या होता है, ठीक, यहाँ पे जो कड़ियाँ होती हैं कितने प्रकार की होती हैं, ठीक, इन सभी चीज़ों के बारे में, चार छाड़ चयन यंत्र विन्यास का होता है, ठीक, इन सभी चीज़ों के बारे में आप लोग को पूरा विधिवत सविस्तार वर्णन कर लेना यानी पढ़ लेना है। वहीं पे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, तो फोर बार मैकेनिज्म के बारे में क्या समझते हैं, इनकी व्याख्या करना है और स्टैटिक और डायनेमिक्स फोर्स क्या समझते हैं, इसके बारे में हम पूरा अंतर, जो स्टैटिक और डायनेमिक्स फोर्स होता है इनके बारे में क्या समझते हैं और इसका अंतर क्या होता है, इनके बारे में आप लोग को पूरा विधिवत ढंग से पढ़ लेना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो मशीनों के जायरोस्कोप एक्शन की व्याख्या कीजिए और टर्निंग मोमेंट डायग्राम क्या होता है इनके बारे में, वहीं पे स्पेस मैकेनिज्म क्या होता है, ठीक, रिक्त मैकेनिज्म क्या होता है इनके बारे में। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो ग्रेविटी कंट्रोल गवर्नर, ये आपके सिलेबस में नहीं है, इसको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है। वहीं पे स्टेबिलिटी और सेंसिटिविटी ऑफ गवर्नर ये भी नहीं पढ़ना है और लॉन्च लेटर बैलेंसिंग टेक्निक की व्याख्या करना है और अनबैलेंस से इन्फेक्ट को व्याख्या करना है, ठीक। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो लाइन इंजन में मल्टी सिलेंडर इंजन के बैलेंसिंग से आप क्या समझते हैं इनके बारे में पूरा, और फॉलोअर मैकेनिज्म क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में पूरा विधिवत साइडिंग से पढ़ लेना है। वहीं पे नेक्स्ट आता है तो बेवल गियर क्या होता है, हल्कल गियर क्या होता है, डिफरेंशियल गियर क्या होता है, ये सभी चीज़ों के बारे में फिगर सहित आप लोग को पूरा विधिवत साइडिंग से रट लेना है, ठीक। तो आई होप गाइस यहाँ पे जितने भी मोस्ट Important_question बताए गए, यानी आप लोग को 40 प्लस मोस्ट Important_question बताए गए TOM का, ठीक।
यहाँ पे आप लोग को जितने भी मोस्ट Important_question बताए गए, अगर सभी चीज़ों को, सभी टॉपिक को पूरा विधिवत ढंग से आप पढ़ लेते हैं तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आप लोग पूरा विधिवत से अच्छे से अच्छे परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ठीक, तो बस गाइस आज के लिए इतना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।